ब्रेकिंग न्यूज़ है, बड़ी खबर है पीएसएल 2024 को लेकर और फैंस के लिए थोड़ी सी डिसअपॉइंटिंग न्यूज़ भी है, बल्कि थोड़ी सी नहीं, बहुत ज़्यादा डिसअपॉइंटिंग न्यूज़ है, क्योंकि अब चांसेस ये हैं कि psl 9 यानी कि पीएसएल 2024 का एडिशन जो है वो यूएई में शिफ्ट होने वाला है। बहुत ज़्यादा चांसेस इसके हो चुके हैं क्योंकि पाकिस्तान में इलेक्शंस आ रहे हैं और इलेक्शंस की वजह से फरवरी मार्च में जो एडिशन होना था, नौवां एडिशन, वो अब लग रहा है कि यूएई अल्टीमेटली शिफ्ट हो जाएगा। जो आठ साल की मेहनत थी पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की और पीएसएल की, जिसके बाद पीएसएल ब्रांड बना जो वो आज ब्रांड है और मुनाफे में जाना शुरू हो गई थी फ्रेंचाइजेज, अब फिर से यू टर्न लिया जा रहा है और उसको यूएई में शिफ्ट करने की जो है वो पेशकश कर दी गई है। एआरवाई न्यूज़ के मुताबिक लाहौर में एक बहुत इंपॉर्टेंट मीटिंग इस हफ्ते होने वाली है। वैसे तो एक्सप्रेस न्यूज़ ने भी ये चीज़ जो है पिछले मेरे ख्याल से दो तीन दिन पहले ही रिपोर्ट की थी कि यूएई में ही ये नौवां एडिशन होगा, क्योंकि यहाँ पर इलेक्शन होने हैं, सिक्योरिटी के मसाइल और दीगर मसाइल हैं, फॉरेन प्लेयर्स की अवेलेबिलिटी का इशू पड़ जाता है यहाँ पर। अगर थोड़ा सा भी आपको लगता है कि सिक्योरिटी का इशू है या पॉलिटिकल जो सिचुएशन है लाहौर कराची में, बड़े शहरों में स्पेशली, वो उस तरह से स्टेबल नहीं है, तो प्लेयर्स जो है वो फिर कतराते हैं। और इतनी लीग्स हो रही हैं, साउथ अफ्रीका की लीग चल रही होगी, I L T twenty U A E में चल रहा होगा, साथ बांग्लादेश में चल रही है लीग, उससे पहले टी टेन हो रहा होगा, फिर I P L होना है पीएसएल के फ़ौरन बाद। तो ये प्लेयर्स चाहते हैं कि इनको वहाँ पर ही जहाँ पर ज़्यादा पैसा मिल रहा हो, जहाँ सुकून मिल रहा है, वहाँ पर ही जाके खेलें। और फ्रेंचाइजेज जहाँ पर हम लोग बात कर रहे थे कि शायद नौवीं और दसवीं फ्रेंचाइज ऐड हो जाएगी, यानी कि अब जो नौवां और दसवां एडिशन है, सॉरी, उसमें दो फ्रेंचाइजेज और ऐड हो जाएंगी, सातवीं और आठवीं। वहाँ पर अब लग रहा है कि जो नौवां दसवां एडिशन है उसमें फ्रेंचाइज तो कोई ऐड नहीं हो रही अगले दो साल, जो कि पहले ये सर्टेन भी थी बात, ये श्योर बात थी कि जो कॉन्ट्रैक्ट था शुरू में वो दस दस साल का था और दस साल में मजीद फ्रेंचाइज ऐड करने की कोई पेशकश नहीं थी। जो शुरू में फ्रेंचाइज ओनर्स ने कॉन्ट्रैक्ट साइन किया था पीएसएल के साथ, और वो यही चाहते हैं कि ये फ्रेंचाइजी छः ही रहे पहले दस साल, ताकि इनको मुनाफा जो है वो छः टीमों में डिस्ट्रीब्यूट हो, वो ज़्यादा टीमों में डिस्ट्रीब्यूट ना हो। और अब ये लग रहा है कि जो एडिशन जिसमें हम क्वेटा और पेशावर को एज वेन्यू ऐड करने की बात कर रहे थे कि हम छः वेन्यूज़ में मैचेस कराएंगे, हम पिंडी में मैचेस कराते हैं, लाहौर में, कराची में, मुल्तान में, हम पेशावर और क्वेटा में भी कराएंगे। हमने पिछले साल क्वेटा में पिछले एडिशन में एग्जीबिशन मैच भी कराया, और अब हम चाह रहे थे कि ये दोनों वेन्यूज़ भी शामिल हो जाएं, चार वेन्यूज़ में, पाकिस्तान के छः वेन्यूज़ में पीएसएल के मैचेस हों। लेकिन अब तो ये लग रहा है कि पूरा का पूरा पीएसएल ही यूएई शिफ्ट हो जाएगा, जहां पर फैंस को बहुत ज़्यादा दुख दुख है इस चीज़ का। और जो उन्होंने काटे हैं तीन साल, सोलह सत्रह अठारह, दो हज़ार सोलह सत्रह अठारह, जो पहले तीन एडिशन थे पीएसएल के, जहां पर मैचेस पूरे पाकिस्तान में नहीं हो रहे थे। पीएसएल टू का जो फाइनल था जिसमें पेशावर ज़ल्मी ने बाकायदा पैसे दिए थे क्रिकेटर्स को आने के लिए, और बांग्लादेश के कुछ प्लेयर्स आए थे जो क्वेटा ग्लैडिएटर्स खेले थे, फिर जिम्बाब्वे के कुछ प्लेयर्स आए थे, वो असल प्लेयर्स भी उनके फॉरेन प्लेयर्स पीटरसन वाटसन शुरू में नहीं आए थे क्वेटा के, और पूरी टीम उनकी बिखर गई थी और वो फाइनल हार गए थे पेशावर ज़ल्मी से, आपको याद होगा पीएसएल टू का। और फिर पीएसएल थ्री के कुछ मैचेस हुए थे पाकिस्तान में, पूरा पीएसएल नहीं हो सका था, फिर कोविड के मसले थे। अब लग रहा है कि दोबारा से वही वक्त आ गया है, ख़ास तौर पर इस एडिशन को लेकर, क्योंकि सिक्योरिटी शायद हम लोग उस तरह से प्रोवाइड नहीं कर सकते फॉरेन प्लेयर्स को, तो हमें ये पीएसएल जो है वो यूएई में शिफ्ट करना पड़ सकता है। आपको याद है कि आईपीएल के दो एडिशंस भी, एक साउथ अफ्रीका में और यूएई में शिफ्ट हुआ था, बल्कि आधा एडिशन भी जब आईपीएल में भी इलेक्शन चल रहे थे इंडिया में, तो ये भी आपको याद रखना, जब इलेक्शंस आते हैं तो इस तरह की सिचुएशन आती है, उसमें फॉरेन प्लेयर्स जो हैं वो हाथ उठा देते हैं, वो कहते हैं कि हमने नहीं इस तरह खेलना, हमें पूरी सिक्योरिटी प्रोवाइड की जाए। और आप लोग भी थोड़ा कतराते हैं जो होस्ट नेशन होती है या होस्ट कंट्री होता है कि हम लोग लीग वहीं कराएं जहाँ पर हमें सिक्योरिटी हंड्रेड परसेंट देने की अपनी गारंटी है, जहाँ पर हम लोगों को रीजनल जो सिक्योरिटीज़ हैं, जो एजेंसीज़ हैं, उनसे मसले नहीं है और हम लोग वहीं पर कराएंगे टूर्नामेंट। और यूएई इनको आसान भी पड़ता है, इनको पहले भी आपको याद होगा बड़ा मसला पड़ रहा था कि पंजाब लेग में मैचेस नहीं होंगे, लाहौर में कराची में कराते हैं और यहाँ पर यूएई शिफ्ट कर देते हैं। टैक्स का इशू चल रहा था, अदायगी जो आपने सिक्योरिटी एजेंसीज को देनी है पचास पचास लाख, एक एक करोड़, वो इशू चल रहा था, वो यूएई में इनको नहीं आता। यूएई में ये सुकून से जो है पूरा टूर्नामेंट निकाल लेते हैं। फैन ज़रूर नहीं आते वहाँ पर, फैंस नहीं होते वहाँ पर, प्लेयर ज़्यादा होते हैं, आवाम देखने वाली नहीं होती है, ये इशूज़ आते हैं वहाँ पर। अब ये जो है ये एक बड़ी बुरी खबर है पाकिस्तान फैंस के लिए। देखना ये है कि आप इस हफ्ते जो डिसीजन आता है फाइनल ये होता है, या क्या फ्रेंचाइज ओनर्स जो है वो कहते हैं कि हमारे स्पॉन्सर्स नहीं मानेंगे, स्पॉन्सर्स हाथ खड़े कर लेंगे, ट्रैक्शन नहीं आएगी, इतनी गेट मनी नहीं आएगी। अब क्या डिसाइड होता है ये देखना जो है ये ज़रूरी है।